आज हम बात करेंगे sex determination in different types of organism के बारे में। ये CHAPTER-5 का ही आपका एक टॉपिक है। Sex determination फर्स्टली एक पजल टाइप था जिसको इजीली डिटरमाइन नहीं किया जा सकता। Sex determination का जो मैकेनिज्म था वो जेनेटिक्स टॉपिक जो है आने के बाद, क्लियर होने के बाद ही ये क्लियर हो पाया कि किस तरीके से सेक्स का डिटर्मिनेशन होता है ह्यूमन बीइंग में, इंसेक्ट्स में। तो इसमें हैंकिंग नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया था, उन्हें nuclear structure, specific nuclear structure trace किया था स्पर्मेटोजेनेसिस के थ्रू कुछ इंसेक्ट्स में। उन्होंने क्या देखा, 50% जो स्पर्म्स हैं वो रिसीव करते हैं एक सिमिलर स्ट्रक्चर को, जबकि 50% रिसीव नहीं करते हैं। तो हैंकिंग ने इस स्ट्रक्चर को नाम दिया था एक्स बॉडी, जिसे आज एक्स क्रोमोसोम के नाम से जाना जाता है। डाइप्लॉइड ऑर्गेनिज्म में डबल सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है जो कि होता है टू एन, जबकि हैप्लॉइड में होता है एन। तो जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसमें टू टाइप के क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, एक होते हैं सेक्स क्रोमोसोम और एक होते हैं ऑटोसोमल क्रोमोसोम। जो सेक्स क्रोमोसोम होते हैं वो स्पेसिफिक पेयर होता है क्रोमोसोम का, जो ये डिटरमाइन करता है कि इंडिविजुअल का सेक्स क्या होगा, यानी कि वो मेल होगा या फिर फीमेल होगा। ये डिटरमाइन करते हैं सेक्स क्रोमोसोम का पेयर। उसके बाद दूसरे टाइप के क्रोमोसोम होते हैं ऑटोसोमल क्रोमोसोम। ये सभी वो क्रोमोसोम होते हैं जिनसे सेक्स क्रोम का डिटर्मिनेशन नहीं होता, या फिर हम कह सकते हैं except sex chromosome all the chromosomes are autosomal, इन्हें हम ऑटोसोम्स भी कहते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं जो sex determination करते हैं इन ऑर्गेनिज्म, जैसे कि सबसे पहले X X and X Y type, इस तरह के क्रोमोसोम्स होते हैं मैमल्स में, मैन में, मोस्ट इंसेक्ट्स में और फ्रूट फ्लाई में। इन सभी में एक्स एक्स और X Y type sex chromosome पाए जाते हैं। इसमें क्या होता है, जो एक्स क्रोमोसोम होता है वो लार्जर होता है, जबकि जो वाई क्रोमोसोम होता है वो छोटा होता है। जो फीमेल होती है उसके पास पेयर होता है एक्स क्रोमोसोम का, यानी कि डबल एक्स, तो ये हो गई फीमेल आपकी होमोलोगस, होमोलोगस। और जो मेल होता है वो हेटेरोगैमेटिक होता है, that is X Y. Homo कौन होती है, फीमेल होती है। जो वाई क्रोमोसोम होता है ह्यूमन में वो डिटरमाइन क्या करता है, मेल सेक्स को डिटरमाइन करता है, इसीलिए इसे कहते हैं एंड्रोसोम, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद अगर हम sex determination की बात करें तो इसके लिए जो हम क्रॉस कर रहे थे हैप्लॉइड, डाइप्लॉइड, सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स का, तो उसी तरीके से हम एक बार ये क्रॉस कर लेते हैं ताकि ये पता चले कि ये होता किस तरह का से। तो हमारा क्रॉस किसके लिए है? Sex determination in human being. तो sex determination की हम बात करें, सबसे पहले हम क्या मेंशन करते हैं? हम सिंबल मेंशन करते हैं। ये सिंबल किसका होता है? ये सिंबल फीमेल का होता है। और ये सिंबल किसका होता है? ये सिंबल मेल का होता है। यानी कि ये मदर हो गई और ये फादर हो गया। तो पेरेंट्स में हम क्या देखते हैं? पेरेंट्स में हम दो चीजें देखते हैं, फिनोटाइप और genotype. Phenotype and second is genotype. Phenotype यानी कि दिखने में क्या है? दिखने में ये फीमेल ही होगी और ये मेल होगा। और हम ह्यूमन के क्रोमोसोम्स की बात कर रहे हैं तो फीमेल होमोलोगस होती है, उसके पास दोनों ही एक्स क्रोमोसोम होते हैं और जो मेल होता है एक्स वाई होता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है? गैमीट्स फॉर्मेशन। तो गैमीट्स फॉर्मेशन के टाइम पे क्या होता है, ये अभी डाइप्लॉइड था, इसे आप टू एन लिख सकते हैं और यहाँ पर हम सिंगल एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं। एक्स एक्स अलग हो जाते हैं during the formation of gametes, जब आपके गैमीट्स बनते हैं। उसके बाद क्रॉस, क्रॉस हम पनेट स्क्वायर में शो करते हैं। यहाँ पर आप सिंबल मेंशन करते हैं X X and X Y. तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स एक्स, दोनों में एक्स वाई और एक्स वाई। तो आपका जो एफ वन फर्स्ट जनरेशन आएगी तो उसमें हम क्या देखेंगे, पहले देख लेते हैं जीनोटाइप कि कितने तरह के जीनोटाइप्स हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे X X and X Y, यानी कि ये हो गया वन रेशो वन, दोनों इक्वल है, फिफ्टी परसेंट इसमें एक्स एक्स है और फिफ्टी परसेंट इसमें एक्स वाई है। तो ये आपका जीनोटाइप का रेशो हो गया। फिनोटाइप दिखने में ये कैसे होंगे, दिखने में ये फीमेल यानी कि ये गर्ल होगी या फिर डॉटर लिख सकते हैं हम कि जो फ्यूचर प्रोजेनी होगी वो क्या होगी, और ये होगा मेल बॉय। तो ये रेशो होगा इसका भी वन रेशो वन। तो इस तरीके से हम in human being sex determination होता है। तो ये इस क्रॉस के जरिए आप एक चीज और देखेंगे कि ये डिपेंड किस पे कर रहा है, ये मेल पे डिपेंड कर रहा है कि मेल की साइड से जो क्रोमोसोम आएगा उसी से डिटर्मिनेशन होगा कि जो प्रोजेनी है वो डॉटर होगी या फिर सन होगा। तो जो मेल है, क्योंकि वो हेट्रोगैमेटिक होता है, फीमेल के पास तो दोनों ही एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट है, वो तो दोनों में ही एक्स क्रोमोसोम देगी, डॉटर में भी और सन में भी, जो मदर होगी। लेकिन जो फादर होगा, वो जिस में एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा, वो डॉटर होगी और जिसमें वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा, वो सन होगा। तो ये था आपका क्रॉस डिटरमाइन करने के लिए sex determination in human being. इसके साथ साथ हमने सिंपली यहाँ पे क्रोमोसोम मेंशन किए हैं, लेकिन हमें पता है ह्यूमन बीइंग में टोटल नंबर ऑफ़ क्रोमोसोम्स होते हैं 23 पेयर, और अगर हम सिंगल सेट की बात करें तो 46 होते हैं सिंगल। तो एक्स एक्स यानी कि इसमें से पहले हम ये बात कर लेते हैं 46 में से 44 ऑटोसोम्स होते हैं और जो आपके दो हैं वो सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं। 23 में से वन पेयर और बाकी के 22 पेयर ऑटोसोम्स होते हैं। तो जो आपका एक्स एक्स क्रोमोसोम है, इसके साथ अगर प्लस में आपका 44 लिखा आ जाए या फिर 22 पेयर लिखा आ जाए तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। इसका मतलब ये है प्लस में इसके ऑटोसोम्स प्रेजेंट है। सेम यहाँ पर भी 44 ए या फिर 22 पेयर, ज़्यादातर 44 ए लिखा मिलेगा इस तरीके से। तो यही क्रॉस यहाँ पर है, मेल 44 ए एक्स वाई इस तरीके से जब गैमीट्स की फॉर्मेशन होगी सिंगल 20 22 अलग अलग हो जाएँगे, तो ये आपका रेशियो होगा। ये तो था, हमने बात की थी आपके किस किस में होता है, मैमल्स में, मैन में, मोस्टली इंसेक्ट्स और फ्रूट फ्लाई में ये होता है। लेकिन कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं उनके पास जो सेक्स डिटरमाइनिंग क्रोमोसोम्स होते हैं वो होते हैं एक्स एक्स और एक्सओ। एक्स एक्स फीमेल में ही होता है, लेकिन जो एक्स ओ होता है वो होता है मेल में। और ये किसमें होता है? इंसेक्ट्स में, जैसे कि कॉकरोच, राउंड वॉर्म और ग्रास होपर्स। कॉकरोच, राउंड वॉर्म और ग्रास होपर्स ये ऐसे इंसेक्ट्स हैं जिनके अंदर जो मेल होता है उसके पास X O type of chromosomes होते हैं, ओ यानी कि एक क्रोमोसोम मिस होता है। तो इस तरीके से इनका ये कंडीशन होती है। फीमेल होमोगैमेटिक होती है और जो मेल होता है वो हेट्रोगैमेटिक होता है। क्रॉस की अगर हम बात करें, क्रॉस उसी तरीके से होगा, मेल जो है वो एक्सओ है और जो फीमेल है वो एक्स एक्स है। ये ए ऑटोसोम्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, आप चाहें तो सिंपली एक्स ओ भी लिख सकते हैं। तो जब आप क्रॉस करेंगे इसका रेशो वन रेशो वन ही आएगा, male and female. Next type के होते हैं Z W and Z Z type. ये किसमें होता है? यहाँ पर अब तक हमने जो दो केस की बात की थी आपकी एक्स एक्स और एक्स ये वाला मैमल्स में और इंसेक्ट्स की जब हमने बात की तो इन दोनों कंडीशंस में जो फीमेल थी वो होमोगैमेटिक थी। फीमेल कैसी थी? वो होमोगैमेटिक थी। लेकिन जेड जेड और Z W types of chromosomes में थोड़ा उल्टा होता है। इसमें जो फीमेल है वो हेट्रो हो जाती है और जो मेल होते हैं वो होमो होते हैं। तो इसमें जो फीमेल है उनके पास Z W type of chromosomes होते हैं और जो मेल होते हैं उनके पास Z Z type of chromosomes होते हैं। इस तरह के क्रोमोसोम्स किसमें मिलते हैं? इस तरह के क्रोमोसोम आपके वर्टिब्रेट्स में मिलते हैं, जैसे कि फिश हो गए, रेप्टाइल्स, बर्ड्स, कुछ इंसेक्ट जैसे बटरफ्लाइज और मॉथ, इनके अंदर इस ये क्रोमोसोम पाए जाते हैं। सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए वही जेड जेड और Z W male and female chromosome, फिर गैमेट्स फॉर्म होंगे तो दोनों ही जेड अलग हो जाएँगे और जब आप इनका क्रॉस कराओगे रेशो वही आएगा जीनोटाइप और फिनोटाइप की अगर हम बात करें तो आपका यही रेशो आना है। फिनोटाइप ये आपका हो जाएगा मेल और ये हो जाएगी आपकी फीमेल। रेशो ऑलमोस्ट वही है, इसका भी वन रेशो वन। नेक्स्ट है जेड ओ और जेड जेड टाइप। इसमें जेड जेड मेल का है और जेड ओ फीमेल की कंडीशन है। इसमें एक क्रोमोसोम एब्सेंट होता है, लैकिंग कमी होती है, और ये किसमें होता है? कुछ बटरफ्लाइज और मॉथ में होता है। जो डब्लू क्रोमोसोम होता है इसमें मिस होता है, इस कंडीशन में ये जेड ओ बनता है। Condition in male Z Z होती है। सेक्स डिटर्मिनेशन की जब बात आती है तो वही हम पैटर्न फॉलो करते हैं। क्रोमोसोम से जो होते हैं सेक्स क्रोमोसोम, उसके बाद गैमीट्स की फॉर्मेशन होती है और आगे की जो जनरेशन है वो कुछ इस तरीके से बनती है। तो फिनोटाइप मेल फीमेल जीनोटाइप ये हो जाता है। तो ये था आपका आज का topic, sex determination in different types of organism.